नश्कार दोस्तो जॉब्क्लिक्स डॉट इन में आपका स्वागत हैं आज हम फिर से हजीर हो हैं आपके पास आपके लिए एक नहया बीएश्टेसी से रिलेटेड अपडेट लेकर जैसा कि अभी न्यूज और चर्चा में आ रहा हैं कि बीएश्टेसी ने फॉर्थ काउंसल हो चुकी हैं या नहीं इसी सच को जानने के लिए हमने यह अपडेट लाया है और इस वीडियो को पूरा देखिए और इस वीडियो को देखने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो इससे सब्सक्राइब कर लिजिये और बैल आइकन पर क्लि चल रही है और इसके बादे में इसके जो रिजल्ट आने वाला है जो फोर्थ सितंबर को आने वाला है तो दोस्तों यहां न्यूज बिल्कुल भी सही नहीं है जबकि बीएस्टिसी ने एक नया नोटिफिकेशन निकाला है उसके अंदर दिया गया है कि प्रारंबिक यहां न अधिक्तिया महिलाय तता दिव्यांग श्रेणी के वहां श्रेणी में महाविद्दाले में प्रवेशित अभ्यारतियों को केवल तीन महाविद्दाले अंसनस्ता का वरियातों नशार ओनलाइन विकल्प बने की परक्रिया है मिंस इसका मतलब यहां है कि यहां सिर्फ रिजर्व टाइब के कंडिडेट्स भर सकते हैं इसमें फॉर्म और उन्हीं को उनकी मेरिट के एक्रोडिंग सीटे अवलेबल होगी तो इसका जो सेडूल है वो इस परकार है कि इसका जो ऑनलाइन फॉर्म में वो तीस अगस्त से लगा कर तीन सितंबर तक बरा जाएगा जो इसका जो डीकलेरशन है का कॉलेज का सीट का अलोट्मेंट का वह चार सितंबर को होगा और इसके बाद में जो उन केंडिडेट उन रिजर्व टाइब के कंडिडेट्स को जो अपना कांवार्टिंग के लिए रिपोर्टिंग करनी है उन अलोटेड कॉलेज के अंदर वो करनी है चार सितंबर से लगा कर साथ सितंबर तक तो दोस्तो तो यह था only उन candidates के लिए जो की reserve category से belong करते हैं तो यह कोई fourth counselling नहीं है दोस्तो तो आपको जो भी इस category से belong करते हैं वो जल्द से जल्द इसका counselling form आज last date है उसे बढ़ते हैं और साथ अरिक तक complete हो जाएगा तो अभी के लिए इतना ही हम फिर हाजीर होंगे नए updates के साथ all the best thank you guys thank you for watching और इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर करें और अगर कोई आपके question है तो उसे comment box के तुरू हमसे पुछ सकते हैं उसका जल्दी जल्दी reply करने कोशिश करेंगे thank you thank you so much